भगवान श्री नारायण की महिमा, युगों का परिचय। प्रलय के जल में मार्कंडे जी को भगवान के दर्शन तथा भगवान की नाभि से कमल की उत्पत्ति। पिछले अध्याय में हमने श्री रामचंद्र जी एवं भरत का पुनः लंका जाकर विभीषण को किस प्रकार राज्य करना है यह उपदेश देना सुना।
आप सभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मेरे दूसरे चैनल ज्ञान कथा सागर में आरंभ की गई महाभारत की श्रवण पुस्तिका का भी आनंद उठा सकते हैं।
कृष्ण जी बोले, ब्राह्मण, आपने भगवान श्री रामचंद्र जी की महिमा का वर्णन किया। अब पुनः उन्हीं श्री Vishnu भगवान के महात्म्य का प्रतिपादन कीजिए। वह सुवर्ण में कमल कैसे उत्पन्न हुआ? प्राचीन काल में वैष्णवी सृष्टि कमल के भीतर कैसे हुई? धर्मात्मा, मैं श्रद्धा पूर्वक सुनने के लिए बैठा हूँ, अतः आप मुझे भगवान नारायण का यश अवश्य सुनाएं। पुलस्त्य जी ने कहा, कुरुश्रेष्ठ, तुम उत्तम कुल में उत्पन्न हुए हो, अतः तुम्हारे हृदय में जो भगवान श्री नारायण के सुयश को सुनने की उत्कंठा हुई है, यह उचित ही है। पुराणों में जैसा वर्णन किया गया है, देवताओं के मुख से जैसा सुना है तथा द्वैपायन व्यास जी ने अपनी तपस्या से देकर जैसा बतलाया है, वह अपनी बुद्धि के अनुसार मैं तुमसे कहूंगा। यह विश्व परम पुरुष श्री नारायण का स्वरूप है। इसे मेरे पिता Brahma जी भी ठीक ठीक नहीं जानते, फिर दूसरा कौन जान सकता है? वे भगवान नारायण ही महर्षियों के गुप्त रहस्य, सब कुछ देखने और जानने वालों के परम तत्व, आध्यात्म वेताओं के आध्यात्म, आधिदेव तथा अधिभूत हैं। वे ही परम ऋषियों के पर ब्रह्म हैं। वेदों में प्रतिपादित यज्ञ आदि का स्वरूप हैं। विद्वान पुरुष उन्हीं को तप मानते हैं। जो कर्ता, कारक, मन, बुद्धि, क्षेत्रज्ञ, प्रणव, पुरुष, शासन करने वाले और अद्वितीय समझे जाते हैं, जो पांच प्रकार के प्राण अर्थात प्राण, अपान, व्यान, उदान और समान, ध्रुव एवं अक्षर तत्व हैं, वे ही परमात्मा नाना प्रकार के भावों द्वारा प्रतिपादित होते हैं। वे ही परब्रह्म हैं तथा वे ही भगवान सबकी सृष्टि और संहार करते हैं।
उन्हीं आदि पुरुष का हम लोग यजन करते हैं। जितनी कथाएँ हैं, जो जो श्रुतियाँ हैं, जिसे धर्म कहते हैं और जो धर्मपरायण पुरुष हैं और जो विश्व तथा विश्व के स्वामी हैं, वे सब भगवान नारायण के ही स्वरूप माने गए हैं। जो सत्य है, जो मिथ्या है, जो आदि, मध्य और अनंत में है, जो सीमा रहित भविष्य है, जो कोई चर अचर प्राणी है तथा इनके अतिरिक्त भी जो कुछ वस्तु है, वह सब पुरुषोत्तम नारायण ही है। कुरुनंदन, चार हज़ार दिव्य वर्षों का सतयुग कहा गया है। उसकी संध्या और संध्यांश आठ सौ वर्षों के माने गए हैं। उस युग में धर्म अपने चारों चरणों से उपस्थित रहता है और अधर्म के एक ही पैर से स्थिति होती है। उस समय सब मनुष्य स्वधर्म परायण और शांत होते हैं। सतयुग में सत्य, पवित्रता और धर्म की वृद्धि होती है। श्रेष्ठ पुरुष जिसका आचरण करते हैं, वही कर्म उस समय सबके द्वारा किया और कराया जाता है। राजन, सतयुग में जन्मतः धार्मिक अथवा नीच कुल में उत्पन्न सभी मनुष्यों का ऐसा ही धर्मकूल वर्ताव होता है। त्रेता युग का मान तीन हज़ार दिव्य वर्ष बतलाया गया है। उसकी दोनों संध्याएँ छह सौ वर्ष की होती हैं। उस समय धर्म तीन चरणों से और अधर्म दो पादों से स्थित रहता है। उस युग में सत्य एवं शौच का पालन तथा यज्ञ यज्ञ आदि का अनुष्ठान होता है। त्रेता में चारों वर्णों के लोग केवल लोभ के कारण विकार को प्राप्त होते हैं। वर्ण धर्म में विकार आने से आश्रमों में भी दुर्बलता आ जाती है। यह त्रेता युग की देव निर्मित विचित्र गति है। द्वापर दो हज़ार दिव्य वर्ष का होता है। उसकी संध्याओं का मान 400 वर्ष का बताया गया है। उसी समय के प्राणी रजोगुण से अभिभूत होने के कारण अधिक अर्थपरायण शठ दूसरों की जीविका का नाश करने वाले तथा शूद्र होते हैं। द्वापर में धर्म दो चरणों से और अधर्म तीन पादों से स्थित रहता है। दोनों संध्याओं सहित कलयुग का मान एक हज़ार दो सौ दिव्य वर्ष का है। यह क्रूरता का युग है। इसमें अधर्म अपने चारों पादों से और धर्म एक ही चरण से स्थित होता है। उस समय मनुष्य कामी, तमोगुणी और नीच होते हैं। इस युग में प्राय कोई साधक, साधु और सत्यवादी नहीं होता। लोग नास्तिक होते हैं। ब्राह्मणों के प्रति उनकी भक्ति नहीं होती। सब मनुष्य अहंकार के वशीभूत होते हैं। उनमें परस्पर प्रेम प्राय बहुत ही कम होता है।
कलयुग में ब्राह्मणों के आचरण प्राय शूद्रों के से हो जाते हैं। आश्रमों का ढंग भी बिगड़ जाता है। जब युग का अंत होने को होता है, उस समय तो वर्णों के पहचानने में भी संदेह हो जाता है। कौन मनुष्य किस वर्ण का है, यह समझना कठिन हो जाता है। यह बारह हजार दिव्य वर्षों का समय एक चतुर्युगी अर्थात चौकड़ी कहलाता है। इस प्रकार के हजार चतुर्युग बीतने पर Brahma का एक दिन होता है। इस प्रकार Brahma की आयु जब समाप्त हो जाती है, तब काल संपूर्ण प्राणियों के शरीर की आयु पूरी हुई जान जगत का संहार करने के लिए महाप्रलय आरंभ करता है। योग शक्ति संपन्न स्वरूप भगवान नारायण सूर्य रूप होकर अपनी प्रचंड किरणों से समुद्र को सोख लेते हैं। तदनंतर श्रीहरि बलवान वायु का रूप धारण कर सारे जगत को कंपाते हुए प्राण, अपान और समान आदि के द्वारा आक्रमण करते हैं। घ्राणेन्द्रिय का विषय घ्राणेन्द्रिय तथा पार्थिव शरीर, ये गुण पृथ्वी में समा जाते हैं। रसेंद्रिय उसका विषय रस और स्नेह आदि जल के गुण ले जल में लीन हो जाते हैं। नेतेंद्रिय उसका विषय रूप और मंदता पटुता आदि नेत्र के गुण वे अग्नि तत्व में प्रवेश कर लेते हैं। वागेंद्रिय और उसका विषय स्पर्श और चेष्टा आदि वायु के गुण वे वायु में समा जाते हैं। श्रवणेन्द्रिय और उसका विषय शब्द तथा सुनने की क्रिया आदि गुण आकाश में विलीन हो जाते हैं। इस प्रकार कालरूप भगवान एक ही मुहूर्त में संपूर्ण लोकों की जीवन यात्रा नष्ट कर देते हैं। मन, बुद्धि, चित्त और क्षेत्रज्ञ ये परमेष्ठी Brahma जी में लीन हो जाते हैं और Brahma जी भगवान ऋषिकेश में लीन हो जाते हैं। पंच महाभूत भी उस अमित तेजस्वी विभु में प्रवेश कर जाते हैं। सूर्य, वायु और आकाश के नष्ट हो जाने तथा सूक्ष्म जगत के भी लीन हो जाने पर अमित पराक्रमी सनातन पुरुष भगवान श्री Vishnu सबको दग्ध करके अपने में समेटकर अकेले ही अनेक सहस्त्र युगों तक एकार्णव के जल में शयन करते हैं। उन अव्यक्त परमेश्वर के संबंध में कोई व्यक्त जीव यह नहीं जान पाता कि वे पुरुष कौन हैं। उन देवश्रेष्ठ के विषय में उनके सिवा दूसरा कोई नहीं जानता। भीष्म, एक समय की बात सुनो। महामुनि मार्कंडे को एकार्णव के जल में शयन करने वाले भगवान ने कौतूहलवश अपने मुंह में लील लिया।
कई हजार वर्षों की आयु वाले वे महर्षि भगवान के ही उत्कृष्ट तेज से उनके उदर में तीर्थ यात्रा के प्रसंग से विचरते हुए पृथ्वी के समस्त तीर्थों में घूमते रहे। अनेकों पुण्य तीर्थों के जल से युक्त वन और नाना प्रकार के आश्रम उन्हें दृष्टिगोचर हुए। उत्तम दक्षिणाओं से संपन्न यज्ञों द्वारा यजन करने वाले यजमानों तथा यज्ञ में सम्मिलित सैकड़ों ब्राह्मणों को भी उन्होंने भगवान के उदर में देखा। वहां ब्राह्मण आदि सभी वर्णों के लोग सदाचार में रहते थे। चारों ही आश्रम अपनी अपनी मर्यादाओं में स्थित थे। इस प्रकार भगवान के उदर में समूची पृथ्वी पर विचरते बुद्धिमान मार्कंडे जी को सौ वर्षों से कुछ अधिक समय बीत गया। तदनंतर वे किसी समय पुनः भगवान के मुख से बाहर निकले। उस समय भी सब ओर एकार्णव का जल ही दिखाई देता था। समस्त दिशाएं कोहरे से आच्छादित थी। जगत संपूर्ण प्राणियों से रहित था। ऐसी अवस्था में मार्कंडे जी ने देखा, एक बरगद की शाखा पर एक छोटा सा बालक सो रहा है। यह देखकर मुनि को बड़ा आश्चर्य हुआ। वे उस बालक का वृतांत जानने के लिए उत्सुक हो गए। उनके मन में यह संदेह हुआ कि मैंने कभी इसे देखा है। यह सोचकर वे उस पूर्व परिचित बालक को देखने के लिए आगे बढ़े। उस समय उनके नेत्र भय से कातर हो रहे थे। उन्हें आता देख बालक रूप धारी भगवान ने कहा, मार्कंडे, तुम्हारा स्वागत है, तुम डरो मत, मेरे पास चले आओ। मार्कंडे बोले, यह कौन है जो मेरा तिरस्कार करता हुआ मुझे नाम लेकर पुकार रहा है? भगवान ने कहा, बेटा, मैं तुम्हारा पितामह, आयु प्रदान करने वाला पुराण पुरुष हूं। मेरे पास तुम क्यों नहीं आते? तुम्हारे पिता अंगिरस मुनि ने पूर्व काल में पुत्र की कामना से तीव्र तपस्या करके मेरी ही आराधना की थी। तब मैंने उन अमित तेजस्वी महर्षि को तुम्हारे जैसा तेजस्वी पुत्र होने का सच्चा वरदान दिया था। यह सुनकर महातपस्वी मार्कंडे जी का हृदय प्रसन्नता से भर गया। उनके नेत्र आश्चर्य से खिल उठे। वे मस्तक पर अंजलि बांधे नाम गोत्र का उच्चारण करते हुए भक्तिपूर्वक भगवान को नमस्कार करने लगे और बोले, भगवान, मैं आपकी माया को यथार्थ रूप से जानना चाहता हूँ। इस एकार्णव के बीच आप बाल रूप धरकर कैसे सो रहे हैं?
श्री भगवान ने कहा, ब्राह्मण, मैं नारायण हूँ, जिन्हें हजार मस्तकों और हजार चरणों से युक्त बताया जाता है। वह विराट परमात्मा मेरा ही स्वरूप है। मैं सूर्य के समान वर्ण वाला तेजोमय पुरुष हूँ। मैं देवताओं को भविष्य पहुँचाने वाला अग्नि हूँ। मैं ही सात घोड़ों के रथ वाला सूर्य हूँ। मैं ही इंद्र पद पर प्रतिष्ठित होने वाला इंद्र और ऋतुओं में परिवत्सर हूँ। संपूर्ण प्राणी तथा समस्त देवता मेरे ही स्वरूप हैं। मैं सर्पों में शेषनाग और पक्षियों में गरुड़ हूँ। संपूर्ण भूतों का संहार करने वाला काल भी मुझे ही समझना चाहिए। समस्त आश्रमों में निवास करने वाले मनुष्यों का धर्म और तप मैं ही हूँ। मैं दया परायण धर्म और दूध से भरा हुआ महासागर हूँ तथा जो सत्य स्वरूप परम तत्व हैं वह भी मैं ही हूँ। एकमात्र मैं ही प्रजापति हूँ। मैं ही सांख्य, मैं ही योग और मैं ही परम पद हूँ। यज्ञ क्रिया और ब्राह्मणों का स्वामी भी मैं ही हूँ। मैं ही अग्नि, मैं ही वायु, मैं ही पृथ्वी, मैं ही आकाश और मैं ही जल, समुद्र, नक्षत्र तथा दसों दिशाएँ हूँ। वर्षा, सोम, मेघ और हविष्य, इन सब के रूप में मैं ही हूँ। क्षीर सागर के भीतर तथा समुद्रगत वड़वाग्नि के मुख में मेरा ही निवास है। मैं ही संवर्तक अग्नि होकर सारा जल सोख लेता हूँ। मैं ही सूर्य हूँ। मैं ही परम पुरातन तथा सबका आश्रय हूँ। भविष्य में भी सर्वत्र मैं ही प्रकट होऊँगा तथा भावी संपूर्ण वस्तुओं की उत्पत्ति मुझसे ही होगी। विप्रवर, संसार में तुम जो कुछ देखते हो, जो कुछ सुनते हो और जो कुछ अनुभव करते हो, उन सबको मेरा ही स्वरूप समझो। मैंने ही पूर्व काल में विश्व की सृष्टि की है तथा आज भी मैं ही करता हूँ। तुम मेरी ओर देखो मार्कंडेय, मैं ही प्रत्येक युग में संपूर्ण जगत की रक्षा करता हूँ। इन सारी बातों को तुम अच्छी तरह समझ लो। यदि धर्म के सेवन या श्रवण की इच्छा हो तो मेरे उदर में रहकर सुखपूर्वक विचरो। मैं ही एक अक्षर का और मैं ही तीन अक्षर का मंत्र हूँ।
Brahma ji भी मेरे ही स्वरूप हैं। धर्म, अर्थ, काम रूप त्रिवर्ग से पूरे ओंकार स्वरूप परमात्मा जो सबको तात्विक दृष्टि प्रदान करने वाले हैं, मैं ही हूँ। इस प्रकार कहते हुए महाबुद्धिमान पुराण पुरुष परमेश्वर ने महामुनि मार्कंडे को तुरंत ही अपने मुंह में ले लिया। फिर तो वे मुनिश्रेष्ठ भगवान के उदर में प्रवेश कर गए और नेत्र के समान एकांत स्थान में धर्म श्रवण करने की इच्छा से बैठे हुए अविनाशी हंस भगवान के पास उपस्थित हुए। भगवान हंस अविनाशी और विविध शरीर धारण करने वाले थे। वे चंद्रमा और सूर्य से रहित प्रलयकालीन एकार्णव के जल में धीरे धीरे विचरते तथा जगत की सृष्टि करने का संकल्प लेकर विहार करते थे। तदनंतर विमलमती महात्मा हंस ने लोक रचना का विचार किया। उस विश्व रूप परमात्मा ने विश्व का चिंतन किया एवं भूतों की उत्पत्ति के विषय में सोचा। उनके तेज से अमृत के समान पवित्र जल का प्रादुर्भाव हुआ। अपनी महिमा से कभी च्युत न होने वाले सर्वलोक विधाता महेश्वर श्रीहरि ने उस महान जल में विधिवत जल क्रीड़ा की। फिर उन्होंने अपनी नाभि से एक कमल उत्पन्न किया, जो अनेकों रंगों के कारण बड़ी शोभा पा रहा था। वह सुवर्णमय कमल सूर्य के समान तेजोमय प्रतीत होता था।